मैं हूँ नफीसा खान स्वागत करती हूँ आपका जीवन कोश में दोस्तो इलियाना डिक्रूज लाखो दिलों पर राज करने वाली बॉलिवुट की खूब सूरत एक्ट्रिसस में शुमार होती है वो एक्टिंग तो अच्छी करती ही है साथ ही साथ उनकी फिजिकल बनावट भी काबिले तारीफ है उनकी टांगे लंबी है और वो कर्वलेस हॉट सिजलिंग फिगर के साथ गॉर्जिस लुक की मालकिन है ऐसी फिगर पाना हर औरत की चाहत होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो खुद को फिट रगने के लिए कितनी मेहनत करती है इस बात की जानकारी उनके इंस्टाग्राम एकाउंट को देखने के बाद आराम से मिल सकती है उन्होंने अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर फिटनेस के बहुत सारे वीडियो और फोटोस शेयर किये हैं अगर आप भी उनके जैसा करवी फिगर और फिटनेस बाना चाहती हैं तो उनके जैसा फिटनेस रूटीन और डाइट प्लान अपना लेना चाहिए और क्या है उनका फिटनेस रूटीन और डाइट प्लान ये आज हम आपको बताएंगे सबसे पहले बात करेंगे उनके वर्काउट रूटीन की इलियाना डीक्रोस का फिटनेस रूटीन हल्थ और विलनेस के नेचुरल तरीकों का मिश्रण है वो फिटनेस के लिए बहुत ज्यादा जिम करने की बजाए फिटनेस के नेचुरल मंत्र पर भरूजा करती है वो पिलाटेस करना पसंद करती है और साथ ही इलियानों को फिट रहने के लिए रनिंग और स्विमिंग भी काफी पसंद है वो एक fitness freak actress है जो sports, yoga, control, diet और balanced जीवन के माध्यम से अपनी toned और sexy figure को आगार देती है खुद को fit और healthy बनाये रखने के लिए वो अपनी life में कुछ discipline बना कर रखती है और उसे follow भी करती है और जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि इल्याना हुद को fit रखने के लिए Pilates करती है उनका मानना है कि ये muscles के अंतर को मिटाता है, पीठ दर्द से राह देता है, सुस्ती दूर करता है, concentration बढ़ाता है और आपको active रखने में मदद करता है बात करें अगर योग की तो योग करना भी इल्याना को काफी पसंद है, वो योगासन, प्राणायाम और मेडिटेशन करती है, वो योग बहुत अच्छे तरीके से करती है, आप उनके इंस्टाग्राम एकाउंट पर योग करते हुए कई फोटोज और वीडियोज देख सकत हैं, इल्याना बहुत ही व्यवस्थित रूप से योग करती है, वो मन और आत्मा को पुनरजीवित करने के लिए योग का अभ्यास करती है, योग उने टोन पॉटी तो देता ही है, साथ ही साथ उनमें सहन शक्ती और एकागरता विक्सित करता है, वर्काउट के साथ साथ ए इल्याना भी फॉलो करती है, इल्याना मानती है कि वो खाने को कभी भी बना नहीं करती, इसलिए अपनी भूप को कंट्रोल में रखने के लिए वो हर दो घंटे पर कुछ ना कुछ खाती रहती है, वो पूरे दिन में टोटल छे छोटी छोटी मील जरूर लेती है, और कब क कॉफी, कुछ भी अंडे, लंच वो प्रोटीन युक्त लेती हैं जिसमें चिकन, फिश, विच वगरा शामल होते हैं लंच के वक्त वो कोशिश करती हैं कि वो किसी भी तरह के कार्ब का इस्तमाल ना करें शाम को कभी-कभी इल्याना एक बड़ा मक कॉफी पीना पसंद करती हैं इल्याना जो चीज लंच में खाती है सेम वही चीज वो अपने डिनर में भी शामल करती हैं अर जैसा कि हमने आपको बताया कि वो कार्ब से दूर ही रहती हैं पर इस कार्ब का वो भरपूर फायदा उठाती है अपने चीट डे मील वाले दिन जी हाँ, जिस दिन उनका चीट मील होता है उस दिन वो बिर्यानी खाती है क्योंकि यह उनका फेवरिट है और ऐसी वैसी नहीं बल्कि अपने मा के हाथ की बनी करमा करम बिर्यानी इसके अलावा दिन भर में इलियाना, नारियल पानी, नट्स वगेरा लेना पसंद करती है फ्रूट्स उन्हें बहुत ज्यादा पसंद नहीं है लेकिन अगर उन्हें फ्रूट लेना ही बढ़ता है तो वो चीकू या फिर अपल खाना पसंद करती है हाँ डाग चोकलेट उन्हें काफी पसंद है और इसे वो कभी भी नहीं छोड़ दी तो कुछ इस तरह का डाइट प्लान है, फिटनस रूटीन है, इलियाना टिक्रूस का तो अगर आप भी इलियाना जैसी बॉड़ी पाना चाहती है तो इन रूल्स को ज़रूर फॉलू करें जो इलियाना ने अपनी लाइफ में अपनी लिये बना रखे है उमीद करते हैं उनके बारे में दी गई ये खास जानकारी आपको पसंद आएगी आपके काम आएगी तो अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो इसे लाइक करें, शियर करें, सब्सक्राइब करें जीवनकोश को और देखते रहें जीवनकोश